गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स इस क्लास के तहत सभी विद्यार्थी इंग्लिश रीडर का लेसन टेन पढ़ेंगे, जिसकी टाइटल है Shivaji the Great. ठीक, क्या टाइटल है? Shivaji the Great. देखिए यहाँ पर लिखा गया है, Shivaji was born in Shivneri on April ten sixteen hundred twenty seven to Shivaji and Jijabai. Shivaji was destined for great things. His father was a nobleman in the court of Bijapur and his mother was a religious lady. देखिए सबसे पहले तो आप लोग अपनी कॉपी में चैप्टर लिखेंगे लेसन टेन, उसके बाद चैप्टर का नाम लिखेंगे, फिर वर्ड मीनिंग नोट करेंगे। फिर अभी जो आपको पढ़ा रहे हैं ना, पढ़ने से पहले आप लोग जब वीडियो खोलिए तो अपनी बुक को अपने सामने ज़रूर रखिए, उसमें पेंसिल लेके बैठिए, कलम लेके बैठिए, कुछ वर्ड मीनिंग है जो आपको बताई जाती है उसको आप नोट करिए, समझिए, जो हार्ड वर्ड है उसको आप लोग लिखिए, ठीक। और उसके बाद फिर चैप्टर रीड करिए। चैप्टर टू और थ्री टाइम जरूर रीड किया करिए। अगर घर में कोई भी थोड़ा बहुत अंग्रेजी जो जानते हैं उनके पास आप बुक लेके बैठें और पढ़ते समय अगर कोई प्रोनाउंसिएशन नहीं आता तो उनसे पूछें ज़रूर। इंग्लिश इंप्रूव करने का सबसे अच्छा यही तरीका है। अब देखिए, Shivaji was born in Shivner. Shivaji Shivner में पैदा हुए थे ऑन अप्रैल टेन, कब? दस अप्रैल सोलह सौ सत्ताईस को। टू शिवाजी एंड जीजाबाई। किससे? शिवाजी और जीजाबाई से शिवनेर में दस अप्रैल सोलह सौ सत्ताईस को शिवाजी पैदा हुए थे। Shivaji was destined for great things, प्रसिद्ध थे महान चीजों के लिए Shivaji. His father was a noble man, उनके पिता एक नेक इंसान थे। इन द कोर्ट ऑफ, कहां पर? बीजापुर, बीजापुर की कोर्ट में। And his mother was a religious lady, और उनकी मां एक धार्मिक महिला थी। सेकंड पैराग्राफ में देखिएगा, वन नाइट, एक रात्रि, Shivaji had a dream in which he was offered a mango and asked to share it with his wife in order to get a son. एक रात्रि Shivaji had a dream, Shivaji ने एक स्वप्न देखा, in which he was offered a mango, जिसमें उन्हें एक आम दिया गया, and asked to share it with his wife, और उनसे कहा गया उसको अपनी पत्नी को देने के लिए, in order to get a son, जिससे उनको क्या प्राप्त हो, एक पुत्र।
This son was to be an incarnation of Lord Shiva. Shortly after that, a son was born, and so the happy parents named with Shivaji after the name of Lord Shiva. This son was, वह पुत्र था, to be an incarnation of Lord Shiva, मतलब शिवा, लॉर्ड शिवा के अवतार के रूप में। Shortly after that a son, कि उस पुत्र के उत्पन्न होने के बाद, सन वाज बॉर्न, जब मतलब वो शिव पुत्र पैदा हुआ, and so happy the parents, माता पिता इतने खुश थे, माता पिता इतने खुश थे कि named with Shivaji after the name of Lord Shiva, कि उस पुत्र का नाम, अपने पुत्र का नाम शिवाजी के नाम पर क्या रखा, मतलब भगवान शिव के नाम पर उसका नाम शिवाजी रखा। चलिए अब यहाँ पर लिखा है moved from Shivner to Pune, किस तरीके से वो शिवनेर से कहाँ चले गए, Pune. When Shivaji's father took another wife, जब शिवाजी के पिता ने दूसरी पत्नी लिया, as was a common occurrence in aristocratic family, जैसे कि एक सामान्य घटना थी उच्च कुल के लोगों में, मतलब दूसरी पत्नी रखना उच्च कुल के लोगों की एक सामान्य घटना थी। His self respect respecting mother decided to shift to Pune, उनकी स्वाभिमानी माँ ने निर्णय किया खुद को पुणे जाने का। She took great pains to educate her son, उन्होंने बहुत पीड़ा उठाई अपने पुत्र को शिक्षित करने के लिए। And groom him well and hired a Brahmin teacher, and groom him well, और उसे अच्छी, अच्छी तरह से तैयार करने के लिए ही हायर्ड अ ब्राह्मण टीचर, उसने एक ब्राह्मण अध्यापक, मतलब हायर्ड मतलब किराए पर लिया या नियुक्त किया। Dada Kondji for this task together, Dada Kondji मतलब किसके लिए, उनका नाम था, इस कार्य के लिए नियुक्त किया गया। दादा कोनदेव जी उनके टीचर का नाम था जो ब्राह्मण थे। They made the child a courageous young man, उन्होंने बच्चे को एक साहसी नवयुवक बनाया। He had been brought up on martial martial arts, उस बच्चे को मार्टल मार्शल आर्ट सिखाया गया। And tale of tales of courage, और उसे साहस की कहानियाँ सुनाई गई। एंड द एंड वेलोर, ठीक है, उसे साहस की कहानियाँ सुनाई गई। ओके, अब देखिए आगे फिर लिखा है, by the age of thirteen, तेरह साल की उम्र में, he had just one dream, उनका केवल एक सपना था, and that was to build a kingdom of his own, और वह था कि अपनी खुद की राजधानी बनाना। देखिए attack on Toran fort, Toran fort किले पर क्या करना, आक्रमण करना। At the age of twenty years, बीस साल की उम्र में ही launched his first military attack, उन्होंने अपना पहला सैनिक आक्रमण किया ऑन तोरण फोर्ट, तोरण के किले पर, a part of Bijapur territory, जो बीजापुर राज्य का एक अंश था, भाग था। हिज थ्री बेस्ट फ्रेंड्स, उसके तीन सबसे अच्छे मित्र, and a few soldiers joined him, उनके साथ आ गए। It was an easy victory, एक आसान जीत थी, and made him popular amongst the Maratha youth, और उन्हें इसके लिए मराठा जो यूथ वर्ग था, यंगस्टर थे, उसमें सबसे प्रसिद्ध बना दिया गया। Who joined his army, जो उसकी सेना को क्या कर लिए, ज्वाइन कर लिए। The Nawab of Bijapur put pressure on Shivaji, Bijapur के नवाब ने Shivaji के ऊपर, Shivaji के ऊपर प्रेशर डाला to convince his son to appear in court, की अपने पुत्र से वो बात करे और वो कोर्ट में हाजिर हो। But Shivaji refuse to do, लेकिन Shivaji ने मना कर दिया ऐसा करने से, until his demands were met, जब तक कि उनकी मांग पूरी नहीं हो जाती। So the Nawab imprisoned his father, इसलिए नवाब ने उनके पिता को जेल में डाल दिया। Shivaji then asked the Mughal emperor Shahjahan to intervene on his behalf. Shivaji ने उसके बाद मुगल एम्परर किससे, शाहजहां से इस मामले में इंटरवेन करने के लिए, मतलब दखलंदाजी करने के लिए अपनी तरफ से कहा।
Shivaji ने मुगल एम्परर मतलब किसको, शाहजहां से अपनी तरफ से दखलंदाजी करने के लिए इस मामले में कहा। द एम्परर शासक who was waiting for a chance to interfere in Bijapur, जो कि इंतजार में था कि वो बीजापुर में इंटरफियर करे, दखलंदाजी करे, एट वंस तत्काल, डिमांडेड मांग किया that Shivaji be released, Shivaji को छोड़ दिया जाए। Shivaji had succeeded again, Shivaji तुरंत सफल हो गए। The world was impressed by his physical and mental powers, जो संसार था उनके शारीरिक संरचना और मानसिक पावर पर क्या हुआ, प्रभावित हुआ। The Nawab then send a giant called Afzal Khan to capture Shivaji. उसके बाद नवाब ने एक जाइंट भेजा जिसका नाम अफजल खान था, शिवाजी को क्या करने के लिए, अरेस्ट करने के लिए। Afzal Khan carried with him an iron cage, Afzal Khan ने अपने साथ एक लोहे का पिंजरा ले गया। एंड इंटर्ड शिवाजी टेरिटरी, और शिवाजी के राज्य में प्रवेश कर गया। From the south creating turmoil and plunder along the way. South creating turmoil, उसने दक्षिण की तरफ से टर्मोइल क्रिएट करते हुए, ठीक, क्रिएट करते हुए, कहां पर गए, यहां पर है, and plunder along the way. इसके बाद आगे लिखा है, देखिए, he then send a fake message, उसके बाद उसने एक गलत संदेश दिया, मैसेज दिया, of peace to convince Shivaji, Shivaji से शांति का और क्या कन्विंस करने का, मतलब उनसे बात करने का, to meet him. But Shivaji was wise, Shivaji बुद्धिमान थे, to his ways and went prepared for battle, और उस रास्ते में वह पूरी तरह से युद्ध की तैयारी करके गए। He had Fitted a dagger in his sleeve, उन्होंने अपने कपड़े में खंजर को फिट कर लिया, एंड आयरन नेल्स, और लोहे के नाखून, and in his left hands, और अपने बाएँ हाथ में, with which he tore open Afzal Khan's stomach, जिससे कि वह अफजल खान के पेट को फाड़ सके। स्टैब्ड हिम, उसे चाकू मारा, and his back, in his back, उसके पीठ में, एज ही वाज अटैक्ड, जैसे ही उस पर आक्रमण किया गया। The army fled in fright, सेना भय से भाग गई, and Shivaji went home with trained animals and a lot of money, और उनके साथ बहुत सारे प्रशिक्षित एनिमल्स आए, मतलब हाथी घोड़े, और उसके बाद क्या हो गया, बहुत सारा पैसा भी आया। आगे देखिए, औरंगजेब्स अटैक। अब अभी औरंगजेब से इन्होंने क्या लिया था, सहायता लिया था। अब औरंगजेब जेब ने इनके ऊपर क्या किया, अटैक किया। देखिए, ऑब्जर्विंग शिवाजीज रीच, Shivaji की पहुंच को ऑब्जर्व करते हुए Mughal emperor Aurangzeb wanted to protect his territory. Aurangzeb चाहता था अपने राज्य को सुरक्षित करना। So sent his maternal uncle Shaista Khan, इसलिए उसने अपने ममेर मतलब ममेरे चाचा को भेजा, मतलब किस कहाँ पर, शाइस्ता खान को, to teach Shivaji a lesson, Shivaji को एक पाठ पढ़ाने के लिए। Khan was camping at Pune for him, Khan जो है कैंप लगाया पुणे में उसके लिए। When Shivaji army dressed as a wedding procession, जब Shivaji की सेना एक शादी की प्रोसेशन में, मतलब उस कपड़े में इंटर्ड प्रवेश की, and sprung a surprise attack, और एक अद्भुत आश्चर्यजनक अटैक किया। द खान फ्लेड, खान तो भाग गए, but not before losing a tomb, but not before losing a tomb, लेकिन एक भी जो टम्ब को उन्होंने, मतलब मंदिर कह सकते हैं, टम्ब मतलब वैसे कब्र होता है, उसको नुकसान नहीं पहुंचाए। अब आगे देखिए, the second time, दूसरी बार, Aurangzeb sent 200 battle veteran Diler Khan. अब की बार उन्होंने 200 सैनिकों के साथ किसको भेजा? दिलेर खान को and Raja Jaswant Singh to capture Shivaji. Diler Khan और राजा जसवंत सिंह को शिवाजी को पकड़ने के लिए भेजा। This time Shivaji sent them a message. इस समय शिवाजी ने उन्हें एक संदेश दिया ऑफ पीस, शांति का, and presented himself in the Mughal court, और अपने को मुगल दरबार में उपस्थित किया। Where he was insulted and arrested, जहां उनकी बेइज्जत की गई और उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। वाइल अंडर अरेस्ट, जब वह गिरफ्तारी में थे, शिवाजी फिगेंड इलनेस, उन्होंने बीमारी का बहाना लिया, and then asked the distribute sweet to celebrate his recovery. उन्होंने कहा मिठाइयाँ बांटने के लिए, ठीक है, अपनी किसमें, मतलब रिकवरी की खुशी में। परमिशन वाज ग्रांटेड, उन्हें अनुमति दे गई, दे दी गई। He took the this opportunity to hide in a basket, उन्हें अवसर मिल गया अपने को एक डलिया में छुपाने का, ऑफ स्वीट्स, मिठाई के, एंड फ्रूट्स, मतलब फलों अथवा मिठाइयों की डलिया में अप-, उन्हें अपने को छुपाने का मौका मिला। And escape to his own territory disguised as a sadhu, और वह बच के अपने राज्य चले गए साधु के बेस में। अब देखिए लिखा है कोरोनेशन, लास्ट हेडिंग है आपका। Shivaji was crowned king in the ancient Kshatriya tradition. Shivaji को मुकुट पहनाया गया जैसे कि प्राचीन क्षत्रियों को, मतलब क्षत्रिय रीति रिवाजों में किया जाता था। एट हिज कैपिटल राजगढ़, उनके अपने राज्य राजगढ़ में। He was given a sacred thread, उन्हें एक पवित्र धागा दिया गया। And weighed, and weighed in coins, और उन्हें मतलब सिक्कों से तौला गया। Which were distributed to the poor, जिसे गरीबों को बांटा गया। His mother's dream were fulfilled, माता की, उनकी माता की जो क्या थी इच्छा थी वो पूरी हुई। And she passed away peacefully two weeks later, और वो दो सप्ताह बाद शांति से क्या हो गई, इस दुनिया से गुजर गई। Shivaji ruled his kingdom, Shivaji ने अपने राज्य में शासन किया बेल अच्छी तरीके से। एंड आफ्टर अ प्रोसेस, And after a prosperous few years, कुछ साल समृद्धशाली, ही फेल इल, वो बीमार पड़े, and died on April 3 1680, और वह 3 अप्रैल 1680 को क्या हो गए, मर गए। He was the first real Maratha leader, वो पहले वास्तविक मराठा शासक थे। And his name has gone down in the annals of history, और उनका जो नाम था वो किसमें पड़ गया, जो इतिहास का लेखा जोखा है, इतिहास में क्या हो गया, दर्ज हो गया। ये आपका चैप्टर था। इसमें देखिए कुछ वर्ड मीनिंग दी गई है, नीचे उसको नोट कर लीजिएगा। जैसे डेस्टिन्ड लिखा है, डेस्टिन्ड मतलब भाग्य में बाधा होना। इंटरवेन लिखा है, हस्तक्षेप करना। इनक्रिनेशन लिखा है, अवतार, मतलब अभी वहां पर बता रहे थे ना Shivaji के अवतार के रूप में इन्हें जाना गया। आगे लिखा गया अरिस्टोक्रेटिक मतलब कुलीन या उच्च वर्ग बोल, बोला जाता है अरिस्टोक्रेटिक को। रिलीज मुक्त करना, इम्प्रिजन जेल में कैद करना, इंटरवेन बीच का बीच बचाव करना, ग्रूम, ग्रूम वर्ड मीनिंग वहाँ बीच में आई थी ना, उसका मतलब होता है प्रशिक्षित करना, प्रशिक्षण करना, मतलब किसी को ट्रेंड करना, ठीक है। प्रोवेज, प्रोवेज मतलब वीरता होती है, P R O W E double S. इसके बाद वेलोर, वेलोर मतलब भी वीरता होती है, दो वर्ड मीनिंग यहाँ पर लिखा गया है, दोनों लर्न कर लीजिएगा। डैगर मतलब कटार होती है, एनल्स मतलब घटनाओं का विवरण। इसके बाद इसको आप लोग पढ़ करके अपने से टिक करिएगा, जब एक्सरसाइज कराई जाएगी तो ये आपको ट्रू फॉल्स करवाया जाएगा। इसको आपको केवल बुक में करना है, मतलब टिक द करेक्ट करना है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है। इसके बाद देखिए आपको फिल इन द ब्लैंक आपको अपने से करना है, ट्रू फॉल्स भी आपको एक्सरसाइज के साथ बताई जाएगी। क्वेश्चन आप लोग नोट करेंगे और इसका उत्तर आपको एक्सरसाइज के माध्यम से बताया जाएगा। तो आप अपनी कॉपी में वर्ड मीनिंग, हार्ड वर्ड और क्वेश्चन आंसर करेंगे। Okay, thank you for this class.